असलाम लेकुम आज हम बनाएंगे कुछला हुआ गोष्ट तो चलिए हम बनाना शुरू करेंगे यह 500 ग्राम बोनलेस मटन और इसके अंदर आट करेंगे अब हम कटीवी हरी मिर्ची साथ से आट ले लेंगे मुठी बर कोटमीर आट करेंगे और अब हम इसको एक मिक्सर ग्राइट जार में आट करेंगे और कोर्सली ग्राइट करेंगे यानि के दरदरा पीस लेंगे गोष्ट को इस तरह से ज्यादा बारिक ने करेंगे पीस लेने के बाद में अब हम इसके अंदर अड़ करेंगे नमक एक टीस्पून हल्दी पॉडर एक टीस्पून अद्रेक लेसन का पेस्ट दो टीस्पून लाल मिस्ट पॉडर दो टीस्पून यह है पीसा हुआ होम मेट गरम मसाला पॉडर एक टीस्पून अच्छे से मिला लेंगे अब सारे मसाले आट कर लेने के बाद में तो चलिए अब हम इसको पकाने के लिए एक कड़ाई के अंदर आट कर लेंगे आदी गलास पानी आट करेंगे अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद में अब हम फ्लेम आउन कर लेंगे और इसको पकने के लिए रख देंगे मीडियम हीट पे पकाएंगे जितना भी पानी है पूरा ड्राइ होने तक हमको यह पकाना है बीच बीच में हिलाते भी जाएंगे ताकि दाख न लगे जितना भी पानी था ता फूरा अब ढॉरा ड्राइ होगया पूरा पानी ड्राइ हो जाने के बाद में अब हम इसको तलेंगे तो तलने के लिए हाफ प कुकिंग आट करेंगे और यह हे एक टीस्पून कालिमर्स पॉडर और अब हम इसको फ्राइ करेंगे लो हीट पे 20 मिनिट के लिए तो ये देखिए कुछलावा गोष्ट अच्छे से फ्राइ हो गया तो अब हम इसके अंदर आट करेंगे थोड़ा सा पुदीना एक नीम्बू का निकाला हुआ रस एक मिनिट के लिए भून लेंगे अब और इसके बाद में अब हम फ्लेम आफ कर लेंगे कुछलावा गोष्ट रेडी है सर्फ करने के लिए तो अब हम फ्लेम आफ कर लेंगे इसको सर्फ कर सकते प्लेन राइस रोटी और खटी दाल के साथ में तो आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राय करके देखिए और अगर रेसिपी अच्छे लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को शेर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए थैंक्स फर वाचिंग अल्ला हाफिज